हेलो बच्चों, मैं शशांक आपका स्वागत करता हूं To The Point series में फ्रॉम samyak civil services. जैसे कि आपको पता है कि इस सीरीज के माध्यम से हम आपके RAS Pre में होने वाले एग्जामिनेशन के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आते हैं और आज उसी संदर्भ में हम लेकर आए हैं DPSP Part 3, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं इंपॉर्टेंट संशोधन और जो भी आपके वाद हुए हैं। चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले हम लोग एक बार देख लेते हैं कि मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बीच में क्या अंतर है। तो सबसे पहले अर्थ की बात करें तो मौलिक अधिकार जो है ये बुनियादी अधिकार होते हैं जो कि राज्य देता है नागरिकों को, और अगर बात करते हैं सिद्धांतों की तो ये दिशा निर्देश होते हैं जिस पर राज्य सरकार या कोई भी सरकार जो है वो अपनी पॉलिसीज बनाने से पहले इस पर विचार करती है। अगर परिभाषा की बात करें तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये कहाँ लिखा है? ये संविधान के भाग 3 में लिखा है, और DPSP की जब हम लोग बात करते हैं तो ये संविधान के भाग 4 में आती है। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है आपकी प्रकृति। प्रकृति की अगर बात की जाए तो मौलिक अधिकार जो होते हैं वो नकारात्मक शैली के होते हैं, और जब हम बात करते हैं दिशा निर्देश दिशा निर्देश सिद्धांतों की तो ये सकारात्मक होते हैं। इसके बाद आगे बढ़ा जाए तो हम लोगों ने जैसे पढ़ा था पिछले क्लासेस में भी, प्रवर्तनीयता की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये लागू करने योग्य होते हैं। आपके जो मौलिक अधिकार हैं इनको हम लोग लागू करा सकते हैं और इनको हम लागू नहीं करा सकते, ये लागू कराने योग्य नहीं होते हैं, ये हम लोगों ने देखा था। फिर अगर बात करते हैं प्रजातंत्र की तो ये किस पर खासकर ये फोकस करते हैं, तो ये फोकस करते हैं राजनीतिक लोकतंत्र पर। और अगर हम लोग DPSP की बात करते हैं तो ये प्रमुख रूप से फोकस करते हैं सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र पर। अब आगे बढ़ते हैं, ये किसको बढ़ावा देते हैं ये भी आपके एग्जामिनेशन में आता है। क्या मौलिक अधिकार हमेशा व्यक्तिगत कल्याण की बात करते हैं, और इसकी तुलना में अगर हम राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को देखें तो ये सार्वजनिक कल्याण की बात करते हैं। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कौन-कौन से वो वाद हैं जो कि इन दोनों खासकर DPSP और मौलिक अधिकारों के बीच में जो सर्वोच्चता को स्थापित करते हैं उनमें कौन-कौन से वाद हम लोगों को पढ़ने होते हैं। एग्जाम के पर्सपेक्टिव से ही हम लोग ये सारी चीजें कर रहे हैं, इसलिए इसमें वही हमने वाद डाले हैं जो आपके एग्जाम में आने की सबसे ज्यादा संभावनाएं रखते हैं। तो सबसे पहला जो वाद है वो है आपका चंपकम दुरईराजन केस, जो कि 1951 में आया। इसमें न्यायालय ने यह फैसला दिया कि सभी मौलिक अधिकार जो हैं वो DPSP से श्रेष्ठ होंगे, मतलब जो सर्वोच्चता होगी वो मौलिक अधिकारों की होगी। और इसी के साथ न्यायालय ने यह भी कहा कि संसद के पास ये अधिकार है कि वो संविधान के किसी भी अंग में परिवर्तन कर सकता है, संशोधन कर सकता है। और इसी के तहत संशोधन करना शुरू किया संसद ने। उसने पहला संविधान संशोधन किया, चौथा संविधान संशोधन किया और बहुत सारे संविधान संशोधन किए।
और उसमें उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं तो केरल शिक्षा विधेयक 1957 में जब ये जो केस है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है। क्यों? क्योंकि जो संशोधन हुए थे संसद के द्वारा वो खासकर DPSP को वरीयता दे रहे थे, और यहाँ पर ये जो केस आया है इसमें एक बहुत ही खास सिद्धांत की बात हुई। वो सिद्धांत क्या है? वो सिद्धांत है आपका सामंजस्यपूर्ण निर्माण का सिद्धांत। सामंजस्यपूर्ण निर्माण का सिद्धांत, इसको अंग्रेजी में हम लोग बोलते हैं हारमोनियस कंस्ट्रक्शन या मधुर संबंध का सिद्धांत भी इसको कहा जा सकता है। इसके कहने का तात्पर्य बस इतना सा है कि जब भी कोई विधि लागू की जाएगी तो उसमें कोशिश ये करनी है हम लोगों को कि मौलिक अधिकार और DPSP दोनों को ही हम लोग एक सामंजस्य स्थिति में रखें, जिससे कि एक दूसरे में वो एक दूसरे को पूरी तरीके से एक कॉम्प्लीमेंट कर सके। अब यहां पर अगर हम लोग बात करें तो इस सिद्धांत के अनुसार अदालत ने माना कि फंडामेंटल राइट्स और DPSP के बीच कोई अंतर्निहित संघर्ष नहीं है और अदालतों को कानून की व्याख्या करते समय जहां तक संभव हो सके, जहां तक संभव हो सके दोनों को प्रभावी बनाना है। पर अगर मान लीजिए कि नहीं होता है ऐसा तो फिर क्या होगा? तो फिर वहां पर भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई हम एफआर मतलब फंडामेंटल राइट्स को ही जो सर्वोच्चता देंगे। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस आता है जो कि है गोलकनाथ केस। गोलकनाथ केस जो है ये 1967 में आया है। 1967 में सुप्रीम कोर्ट ने, और खासकर आप कह सकते हैं जो फैसला दिया वो बहुत ही ज्यादा रोचक था। वो क्या कहते हैं, वो उन्होंने सीधे कह दिया कि मौलिक अधिकारों को कम नहीं किया जा सकता है, मतलब आप किसी तरीके का कोई संशोधन नहीं कर सकते हैं। ध्यान सुनिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं मैं कि यहाँ पे मौलिक अधिकारों को कम नहीं किया जा सकता, उसमें किसी भी तरीके का उनको डाउन नहीं किया जा सकता DPSP को लागू कराने के लिए। और जैसे ये बात आई तो यहां पर संसद की जो प्रक्रिया थी वो क्या थी, वो ये थी कि संसद ने संविधान के 24वें और 25वें संशोधन किए। क्या? संविधान में 24वां संशोधन किया और 25वां संशोधन किया। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 24वें संशोधन से उन्होंने ये सिद्ध कर दिया कि हम मौलिक अधिकार या संविधान के किसी भी भाग में कोई भी संशोधन कर सकते हैं। और उसके बाद 25वें में उन्होंने संशोधन कर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल को इंट्रोड्यूस किया। वो क्या था? 31C। 31C के दो स्वरूप थे। 31C का जो पहला स्वरूप है वो ये कह रहा है कि जब भी जब भी आपके DPSP के 39B या 39C को लागू कराना है तो फिर हम चाहें तो 14, इसके बाद आपका 19 और 31, ये मौलिक अधिकार के जो अनुच्छेद हैं इनको हम लोग नीचा कर सकते हैं। इसमें हम 39B और 39C को वरीयता दे सकते हैं। और अगर ऐसा होता है तो यहाँ पर इसको ये माना नहीं जाएगा कि ये गलत हो रहा है, ये बिल्कुल सही है ऐसा माना जाएगा। यहाँ पे मौलिक अधिकारों को हम यहाँ पर थोड़े समय के लिए नीचे कर सकते हैं। और 31C में जो दूसरा हिस्सा है वो उन्होंने क्या कहा, उन्होंने ये कहा कि कोई भी कानून जबकि जब 39 बी और 39 सी के संबंध में बनाया जाएगा तो उसे अदालत में ले जाने योग्य वो नहीं होगा, अदालत उसमें कोई भी अपना फैसला नहीं सुनाएगी। और जैसे ही ये संसद की प्रक्रिया आई तो उसके विपरीत सुप्रीम कोर्ट की भी प्रक्रिया आनी थी और उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट के मामला आता है, वो है कौन सा? वो है केशवानंद भारती मामला। केशवानंद भारती केस जो है ये 1973 में आया और इसके तहत सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, उन्होंने न्यायालय का फैसला ये आया कि भाई संविधान में संशोधन किया जा सकता है, ठीक है, संसद जो है वो संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकती है, लेकिन संविधान की मूल संरचना, जिसको हम लोग बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन भी कहते हैं, मूल ढांचे का सिद्धांत भी कहते हैं, उसको नष्ट नहीं किया जा सकता है। और इसी आधार पर, इसी आधार पर न्यायालय ने क्या किया, न्यायालय ने 31 सी का जो दूसरा खंड था, जो मैंने आपको बताया जिसमें कोई भी न्यायालय नहीं जा सकता है, 39 बी और 39 सी को अगर कोई भी कानून बनता है जो 39 बी और 39 सी से संबंधित है तो उसके अगेंस्ट में कोई भी न्यायालय नहीं जा सकता है। इस तरीके के प्रावधान को यहां पर केशवानंद भारती केस में क्या क्या असंवैधानिक घोषित किया और शून्य घोषित किया। और ठीक है, क्योंकि यह मामले जो हैं वो प्रतिपादित कर रहे थे क्या, मूल संरचना को के विरुद्ध थे और ये इसको खत्म करने की कोशिश कर रहे थे। तो मूल संरचना में क्या-क्या चीजें आती हैं, तो सुप्रीम कोर्ट से जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि ये धीरे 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 जैसे जैसे स्थितियां होंगी हम उसमें आपके अलग-अलग तरीके के प्रावधान जोड़ते चले जाएंगे। तो इनके तहत ये जो दूसरा खंड है ये एक तरीके से असंवैधानिक था, मूल संरचना के विरुद्ध था, इसलिए उन्होंने इसको शून्य घोषित कर दिया। और सुप्रीम कोर्ट ने अनुच्छेद 31 सी के पहले प्रावधान को बरकरार रखा, ये भी बहुत खास चीज है। तो पहले प्र-, प्र-, जब प्रावधान को उन्होंने बरकरार रखा तो यहाँ पे फिर से संसद की कोई ना कोई प्रक्रिया आनी ही आनी थी। तो यहाँ पर क्या होता है, संसद क्या करती है, संसद एक बहुत ही खास संशोधन करती है, बयालीसवां संविधान संशोधन करती है। बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत 31 सी का जो दायरा केवल और केवल 39 बी और 39 सी तक था, अब वो पूरे DPSP पर लागू होने की बात होती है। और जैसे ही ये प्रक्रिया संसद की आती है तुरंत ही उसके थोड़े ही समय बाद एक और केस आता है, और वो जो केस है वो क्या है, वो है आपका Minerva Mill case. Minerva Mill case की जब हम लोग बात करते हैं तो ये 1980 में आता है और इसमें ये बिल्कुल स्पष्ट रूप से कह दिया जाता है कि अनुच्छेद 31 सी के तहत एक कानून की रक्षा तभी की जाएगी जब अनुच्छेद 39 बी और 39 सी में दिए गए निर्देशों को लागू कराने के लिए बनाया जाएगा। और इसके अलावा अगर कोई कानून बनाया जा रहा है जो कि अन्य किसी DPSP को लागू कराने के लिए किए जा रहे हैं तो उसको यहां पर खारिज करने की बात की है, असंवैधानिक बताया है। और इसीलिए जो 31 सी का जो विस्तार जो 42वें संविधान संशोधन से हुआ उसको सुप्रीम कोर्ट ने क्या बताया, असंवैधानिक बताया और उसे शून्य घोषित कर दिया।
और अगर वर्तमान में स्थिति देखी जाए कि अभी क्या स्थिति है, DPSP ऊपर है या फिर मौलिक अधिकार ऊपर है, तो यहां पर एक आपका क्रम आता है। ये क्रम कौन सा है कि सबसे पहले अगर देखा जाए तो फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो सबसे ऊपर हैं, परंतु इसमें दो फंडामेंटल राइट्स जो हैं उनको छोड़कर 14 और 19। यहां पे आप बोलेंगे सर 31 क्यों नहीं लिया, क्योंकि 44वें संविधान संशोधन के बाद 31 जो राइट टू प्रॉपर्टी था, जो संपत्ति का अधिकार था, उसको खत्म कर दिया गया था, ठीक है, इसीलिए 14 और 19। इसके बाद दूसरा जो नंबर आता है वो है किसका, DPSP में 39B और 39C का। फिर उसके बाद आपके फंडामेंटल राइट के आर्टिकल नंबर 14 और आर्टिकल नंबर 19 आते हैं, और उसके बाद नंबर आता है DPSP के उन सारे अनु, अनुच्छेदों का जो कि 39B और 39C के अलावा हैं या छोड़, इनको छोड़कर जो बचते हैं उनका नाम आता है। तो यहां पर हम कह सकते हैं कि फंडामेंटल राइट ही अभी सर्वोच्च है, परंतु केवल दो अनुच्छेदों को छोड़कर। तो यहां पर हमने वो सारे मुख्य वाद कर लिए जो कि DPSP और मौलिक अधिकारों के बीच के संघर्ष को बताते हैं। और अब हम लोग देखने वाले हैं कौन कौन से संशोधन DPSP में हुए। सबसे पहला बयालीसवां संविधान संशोधन जो मैंने आपको बताया भी था, इसमें चार संशोधन हुए थे DPSP में। सबसे पहला 39F इसमें जोड़ा गया था, जिसमें ये कहा जा रहा है कि बच्चों के पूर्ण रूप विकास के लिए, सर्वांगीण विकास के लिए जो राज्य स्वतंत्र और गरिमापूर्ण वातावरण उपलब्ध कराएगा। इसके बाद 39A की जब हम लोग बात करते हैं, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जामों में सबसे ज्यादा पूछा जाता है। बयालीसवें संविधान संशोधन से जोड़ा गया था। ये कहता है कि निःशुल्क विधि सहायता प्राप्त कराने का पूरा कर्तव्य किसका रहेगा, वो सरकार का है, वो राज्य का है। इसके बाद हम लोग अगर आगे बढ़ते हैं तो हम लोगों को पता चलता है कि अनुच्छेद 43A और 48A भी जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन से। क्या बोलता है ये, 43A कहता है राज्य उपक्रमों, प्रतिष्ठानों या अन्य संगठनों के प्रबंधन में श्रमिकों की जो भागीदारी है उसको सुनिश्चित करता है। और अनुच्छेद 48 ए जो कि खास है, बहुत है, इंपॉर्टेंट है, राज्य के पर्यावरण और परिवेश की रक्षा और सुधार की बात करता है। इसी के तहत आपके प्रोजेक्ट टाइगर, प्रोजेक्ट एलिफेंट और अन्य जो भी आपकी विधियां बनती हैं सरकार के द्वारा जो कि पर्यावरण संरक्षण के लिए होती हैं, वो इसी दिशा निर्देश के अंतर्गत बनती हैं। आगे बढ़ते हैं, चवालीसवें संविधान संशोधन में आर्टिकल नंबर 38 का दूसरा प्रावधान जोड़ा गया, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज पर बात करता है। वो कहता है कि जितने भी समाज में विभिन्न वर्ग हैं उनके मध्य जो भी प्रतिष्ठा, जो भी सुविधा, जो भी अवसर या आय से संबंधित जो असमानताएं हैं, जो भी असमानताएं हैं उनको या तो कम करने की कोशिश करे सरकार या पूर्ण रूप से समाप्त करने की कोशिश करे, ठीक है। तो ये 38 का सब क्लॉज 2 है। इसके बाद 86 संविधान संशोधन आता है जो कि दो हजार दो में आया था। और इसके तहत सबसे खास चीज क्या है, अनुच्छेद 45 की जो विषय वस्तु है उसको बदल दिया जाता है और यहां पर जीरो से छह वर्ष, जीरो से छह वर्ष के आयु वाले बच्चों को मुफ्त शिक्षा देने का प्रावधान आता है आर्टिकल नंबर 45 में। और इसी के तहत एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनुच्छेद भी जोड़ा जाता है 21 ए, जिसके तहत मौलिक अधिकार बना दिया जाता है किसको, शिक्षा को, प्रारंभिक शिक्षा को मौलिक अधिकार बना दिया जाता है। और 6 से 14 वर्ष के जितने भी बच्चे होंगे उनको मुफ्त उनको मुफ्त शिक्षा मिलेगी। अनुच्छेद किसके तहत, अनुच्छेद 21 ए के तहत। तो राइट टू एजुकेशन, जिसको हम लोग सरल भाषा में आर टी ई कहते हैं, ठीक है, ये किसके तहत आया था, तो 86 संविधान संशोधन के ही तहत आया था और ये 2002 में आया था। फिर बाद में इसको अप्लाई करने के लिए संसद ने नियम कानून बनाया था, ठीक है, आ रहा है समझ में। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर आता है 97 संशोधन। तो 97 संशोधन जो है ये 2011 में आया और ये दो 2011 में जो संविधान संशोधन हुआ है ये किसके लिए हुआ है, ये हुआ है सहकारी समितियों के लिए। सहकारी समितियों की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें कहा गया कि राज्य सहकारी समितियों के स्वैच्छिक गठन, ठीक है, उसके बाद इनका जो कामकाज है, इनका लोकतांत्रिक नियंत्रण जो है, पेशेवर जो प्रबंध हैं उनको बढ़ावा देने के लिए सरकार काम करेगी, ठीक है। तो यहां पर आपके 97 संविधान संशोधन के तहत ये सहकारी समितियों को विवश कह सकते हैं जोड़ा गया था, इस बात को ध्यान रखना है। तो यहां पर अगर हम देखें तो हमने सारे के सारे संशोधन DPSP के कर लिए हैं, सारे के सारे हम लोगों ने वो वाद कर लिए हैं जो कि आपके मूल अधिकार और DPSP के बीच के संघर्ष को बताते हैं। तो आज का ये वीडियो यहां पर समाप्त होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें। Thank you.